बैरिकेडिंग है वो हटा दी जाए। आप देखिए बगल से गुजरते हुए नीतीश कुमार ये सामने दिख रहे हैं। गाड़ी, छोटी गाड़ी में। और उनके साथ विजेंद्र यादव। विजेंद्र
विजेंद्र यादव के साथ नीतीश कुमार राजभवन निकल चुके हैं और वहां
जो है वो राजभवन के लिए जा रहा है। हम तस्वीरों में सीधे दिखा रहे हैं।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। देखिए इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, बिहार में राजनीतिक बदलाव हो चुका है क्योंकि वर्तमान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महागठबंधन सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया है और राजभवन के अंदर राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंप दिया है। वर्तमान कैबिनेट को उन्होंने भंग कर दिया है। देखिए तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राजभवन के अंदर प्रवेश कर रहे थे, उनका काफिला राजभवन के अंदर जा रहा था, उनके साथ उनके सहयोगी विजेंद्र यादव भी आपको नजर आएंगे। राजभवन में जाने के बाद ये खबर निकलकर सामने आई है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस्तीफा राज्यपाल को सौंप दिया है। मुख्यमंत्री ने तेजस्वी यादव और राजद से अपना नाता तोड़ लिया है और वर्तमान कैबिनेट को भंग कर दिया है। महागठबंधन से अपना समर्थन वापस ले लिया है। नीतीश कुमार ने राजभवन पहुंचकर अपना इस्तीफा दिया और अब नई सरकार बनाने का दावा पेश किया है। मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने CM पद से इस्तीफा दे दिया। इसके साथ ही उन्होंने वर्तमान कैबिनेट यानी राजद और महागठबंधन से मुंह मोड़ लिया है। अब देर शाम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नौवीं बार CM पद की शपथ लेंगे। इस शपथ ग्रहण समारोह में जेपी नड्डा, जो कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो भी शामिल हो सकते हैं। आज दोपहर तीन बजे वो पटना आएंगे। चिराग पासवान भी उनके साथ ही आ रहे हैं। बिहार में नीतीश कुमार नई सरकार बनाने से सिर्फ पांच कदम दूर हैं, यानी कि उसकी भी अब कवायद तेज चल रही है। बैठक होगा, इस्तीफा, दावा, न्योता और फिर शपथ ग्रहण, यही पांच चरण नई सरकार के हम बिंदु थे। तो इस्तीफा हो चुका है बैठक के बाद और अब ज्यादा समय नहीं बचा है। राज्यपाल एनडीए गठबंधन को सरकार बनाने का न्योता दिया है और फिर बहुमत सिद्ध होने के बाद नीतीश कुमार नौवीं बार मुख्यमंत्री शपथ लेने जा रहे हैं। आपको बता दें, जिस प्रकार से बीते दो दिनों में बिहार की राजनीति में हलचल देखने को मिल रही थी, साफ तौर पर दिख रहा था कि नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है, लेकिन अब सब कुछ साफ हो चुका है और नीतीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया है CM के पद से। साथ ही साथ आपको बताते चलें कि नीतीश कुमार 2020 में जब ये सरकार एनडीए की बनाई थी, लेकिन 2022 के अगस्त महीने में उन्होंने बीजेपी का साथ छोड़कर आरजेडी के साथ जाने का फैसला किया था। लगभग 17 महीने नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की सरकार चली और एक बार फिर से जनवरी के 2024 के साल में नीतीश कुमार ने आरजेडी को झटक कर फिर से बीजेपी का दामन थाम लिया है, यानी कि वो एनडीए में वापसी करने जा रहे हैं। और 2024 का ये साल एनडीए के लिए कितना अच्छा साबित होगा ये तो आगे पता चलेगा जब लोकसभा के चुनाव होंगे। लेकिन नीतीश कुमार ने एक बार फिर से पाला बदलने का फैसला लिया है। राजभवन पहुंचकर राज्यपाल को अपना इस्तीफा दिया है और खबर जो निकलकर सामने आ रही है उसके मुताबिक आज शाम को नीतीश कुमार नई सरकार बनाएंगे, वो शपथ लेंगे 9वीं बार और उनके साथ बीजेपी के खेमे से दो उप मुख्यमंत्री भी शपथ लेते आपको नजर आ सकते हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी आज दोपहर को पटना पहुंच रहे हैं। तो नीतीश कुमार और महागठबंधन की जो 17 महीने की दोस्ती थी वो अब खत्म हो चुकी है। बन रही है Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आपको दिखा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।